So hello everyone, welcome to Filmopedia इस वोड़ो मैं बात करने वाला हूँ Ant-Man and the Boss Quantumania के नए टीजर ट्रिजर के बारे में Quantumania के मूवी February 2022 मेरीज होने वाली है और ये मूवी Marvel Face 5 की पहले मूवी होने वाली है Wakanda Forever के साथ Marvel का Face 4 खतम गुआ और Marvel का Face 4 एक Mixed Back Face था और अगर आब Marvel के Face 4 को compare करो Marvel के Face 1, 2 और 3 से तो साथ Face 4 सबसे कमजोर Face था Marvel का पर अब Marvel का Face 5 चालू होने वाला है विद Quantumania और Quantumania डारेक्ली लिड़ अप करेगी Avengers Secret Wars और Avengers Kang दानिश्टी के अंदर So Ant-Man and Boss Quantumania ना कि Face 5 के लिए बलकि Face 6 के लिए एक काफी इंपॉर्टेंट मूवी है Ant-Man 3 के अंदर हमें Kang the Conqueror को उसके फुल पावर में पहली बार MCU में दिखा जाएगा और अभी रिसेंटली Empire Magazine के थू Ant-Man के डारेक्टर्स ने ये कहा है कि Ant-Man 3 की मूवी एक काफी बल रोल प्ले करने वाली है Marvel के फ्यूचर में और ये मूवी डारेक्टली इडप करने वाली है Avengers Kang Dynasty के तरब Ant-Man 3 के डारेक्टर्स का ये कहना है कि जो Kang the Conqueror हमें Ant-Man 3 के देखने मिलेगा वो Kang the Conqueror काफी है डिफरेंट होगा He Who Remain से जिसे की हमें लोकी के सीडिस में दिखा गया था Ant-Man 3 के अंदर One of the weakest Avenger Ant-Man को One of the most powerful being in the universe के सामझे रखा जाएगा और Ant-Man and Family कैसे basically Kang the Conqueror से लड़ती है इस मूवी के अंदर ये देखने में सारे fans काफी दा मजाने वाला है Ant-Man 3 का पहला टीजर अल्रेट रिलीज हो चुका है दिवाली वाले दिन और अब ऐसा लगता है कि Ant-Man का एक Final Trailer या Trailer 2 आप हो काफी दल्दी देखनों मिलने वाला है Empire Magazine के तरफ से काफी सरे New Images Ant-Man 3 से रिलीज हो है जिसके अंदर हम Ant-Man को और Kang the Conqueror को आमने सामने देख सकते है इसके अलावा काफी सारे Funko Pops भी Ant-Man 3 से रिलीज हुए है जहाँ पर हमने Mod-Daw करेक्टर के फर्श लुक को देखा इसके अलावा बाकि सारे और करेक्टर जोकी इस मूवी में इन्वाल होने वाले है उनके फर्श लुक को भी देखा So Ant-Man 3 का फाइनल ट्रिलर और ट्रिलर 2 मोच वाबली CCXP के अंदर आ सकता है CCXP बेसिकली 2nd से 4 December के बीच में होने वाला है तो उस एवन को दोरान आपको Ant-Man 3 का ट्रिलर देखना हो मिल सकता है उस एवन को दोरान Ant-Man 3 का ट्रिलर नहीं आया तो प्राइबली Aftar 2 के रिलीस के बाद Ant-Man 3 का 2nd ड्रिलर रिलीस हो सकता है Aftar 2 की मुवी 16th December के रिलीस हो रही है So Ant-Man 3 का ट्रिलर भी 15th से 16th December के आसपास आ सकता है आप Ant-Man की मुवी के लिए के लिए कितना एक्साइड हो का ट्रिलर रिलीस हो रिलीस हो सकता है